नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में IEX स्टॉक को काफ़ी लंबे समय के बाद डिस्कस करेंगे। स्लो एंड स्टडी 120 पे लोग इसका 60 80 के लेवल्स एक्सपेक्ट कर रहे थे और इस समय स्टॉक 200 जो कि इस स्टॉक का 52 वीक हाई है, तो ये 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है। हालांकि ऑल टाइम हाई तो 320 40 के आसपास का है और यहाँ से प्रोबेबिलिटी मुझे लगता है कि 320 340 का लेवल बहुत बड़े दूरी वाला नहीं है, इजीली हिट करते दिख सकता है। तो रिसेंट के ट्रेंड और न्यूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। सबसे पहले इसके न्यूज को समझने की कोशिश करेंगे। 5 अगस्त को इसके मंथली जो वॉल्यूम का नंबर आता है उसको लेकर के खबर आया, जहां 56% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी के वॉल्यूम जो है वो बढ़ते हुए दिखा है। अगर इसके फीड्स की बात की जाए तो कुछ भी फीड इसको इसके अंदर आपको नहीं दिखेगा, सभी कॉमनली न्यूज ही इस स्टॉक में आपको देखने को मिलेंगे। जो अनाउंसमेंट है वो इन्वेस्टर मीट को लेकर के है, यहाँ देखेंगे इन्वेस्टर के मीट को लेकर के है। बाईस अगस्त तेईस अगस्त जैसे आज और कल में जो इन्वेस्टर मीटिंग है उसको लेकर के अपडेट है, वन एंड वन मुंबई के अंदर होने हैं। इसके अलावा वॉल्यूम 1.5 करोड़ का है जो कि कॉमन वॉल्यूम नहीं है। रिसेंट में कॉमन वॉल्यूम लेस देन 80 लाख है, तो यहाँ के बाद से कॉमन वॉल्यूम जो है थोड़ा घटा है, तो वॉल्यूम ब्रेकआउट भी होते दिखा। और यहाँ टेक्निकली मैं अगर आपको मंथली टाइम फ्रेम के ट्रेंड को दिखाऊं तो यहाँ ये जो राउंडिंग पैटर्न है ये वाला कंप्लीट हुआ और प्रोबेबली ये जो डेप्थ है ये इसके आगे के target आपको आते हुए दिखेंगे, जो स्टॉक को 260 से 340 और 500 तक का लेवल ले जा सकता है। बात की जाए वीकनेस की तो इस समय 168 एक सपोर्ट जोन है, इसके नीचे जाएगा तो वीकनेस, और जब तक इस रेंज में है ओवरऑल स्ट्रांग है। अगर मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो वीकली टाइम फ्रेम पे क्या देखने को मिलेगा, RSI is trading at around 70 और यहाँ देखेंगे किस प्रकार से इसने अपने कंसोलिडेट पूरे जोन को ब्रेकआउट करा, रिट्रेस करा, फिर कंटिन्यू करा, तो प्रोबेबली जो है पहला शॉर्ट टर्म target देखें तो लगभग लगभग 240 प्लस जैसा लेवल इजिली दिख रहा है और वीकनेस जो है 168 के नीचे वीकनेस दिख रहा है।